रूस यूक्रेन युद्र अपने तीसरे साल में प्रवेश करने के बाद और भयानाक होता जा रहा है अब तक यूक्रेन की मदद पस्चिमी देश और नाटो अलायंस पीछे से कर रहे थे लेकिन अब वे खुल कर रूस के सामने आने लगे हैं खत्रे को भाबते हुए रूस ने भी अपनी तयारी पूरी कर ली है इस भीच एक बार फिर से यूक्रेन ने अमेरिकी पेट्रेट एर डिफेंस मिसाइल सिस्टम की मांग कर दी इसकी खासियत यह है कि आस्मान से आने वाले किसी भी खत्रे को भाब कर मार सकता है इस बीच अमेरिका और रास्टी सुरक्षा सलाकार ने यूक्रेन को इशारों इशारों में बड़ा बयान दिया है जेक सुबलिन ने कहा है कि अमेरिका अपनी सुरक्षा को कमजोर करने का जोखिम उठाने को तयार नहीं है लेकिन यूरोपीय यूनियन, नाटो और अन्य साज़दारों पर अपनी एर डिफरेंस सिस्टम को यूक्रेन के साथ साज़दा करने के लिए दवाव बनाने के लिए 2400 घंटे काम कर रहा है हाल में यूक्रेनी रास्पती ब्लादमिर जेलेंस्की ने भी पस्चे में इस अमर्थक देशों से कम से कम साथ पैट्रियट बैटरियों की मांग की कीव ने संकेत दिया है कि उसके पास कोई भी अत्रिक्त नहीं है America कैने से ने कहा है कि अमेरिकी Patriot System अभी अमेरिकी सैनिकों की सुरिख्षा के लिए Middle East समय दुनिया भर में तैनाद किये जा रहे हैं यदि हम और अमेरिकी Patriot बैटरियों को अनलॉक कर सकें तो हम उन्हें भेज देंगे मगर अमेरिका मिसाइलों के सप्लाई का काम कर रहा है जो पैट्रियट बैटरियों में जाकर फायर करती पेंटा करने बीटे शुक्रवार को घोशित एतिहास एक 6 बिलियन डॉलर साहिता पैकेज के हिस्से के रूप में अतरिक्त पैट्रियट युद्ध समगरी देने का वादा किया है हलंकि यह साफ नहीं है कि इंटर्सेप्टर के आने में कितने महीने या फिर साल लग सकते हैं दिगज अमेरिकी हतियार निर्माता कमपनी रैथियोन की एक MIM-104 पैट्रियट बैटरी की कीमत एक बिलियन डॉलर से ज़ादा है इसमें कई ट्रक माउंटेट इकाईयां शामिल है इनमें बिजली रडार, एंटीना, इंगेजमेंट कंट्रोल और अन्य साहयक वान साथ इंटरसेप्टर मिसाइलों के साथ आठ लॉंचर शामिल है पिछले कुछ सालों में अमेरिका ने 1100 से ज़ादा पैट्रियट लॉंचरों को बनाया है एक अनुमान के मुताबिक सैक्रो सक्री भूमिका में अपनी सेवा में तैनात दावा है कि उक्रेन को केवल एक ही बैटरी बेजी गई जर्मनी ने दो बैटरी दी है जबकि नीदर लेंड ने सिर्फ दो लॉंचर शेयर किये है अमेरिका के NSA ने कहा है कि इस बीच हम जो करने जा रहे हैं वो यूरोपी साज़ेदारों और दुनिया के अन्न हिस्सों में साज़ेदारों के साथ काम करना है ताकि वे यूक्रेन को अतरिक्त बायू रक्ष्या समता प्रदान कर सके है जर्मनी और नीदर लेंड के लावा पैट्रियर सिस्टम ऑपरेट करने वाले अन्न यूरोपी देशों में पोलेंड, इस्पेन, ग्रीस और रोमानिया शामिल है हालनकि बर्लिय ने हाल में यूक्रेन को ये कवर पैट्रियर बैट्री सप्लाई करने का अबादा किया था महीं पोलेंड ने इस हफ्ते की शुरुआत में कहा था कि उसके पास एक्स्ट्रा एयर डिफेंट सिस्टम नहीं है उदर इस्पेन ने कहा है कि वो यूक्रेन को अपने स्टॉक से सिर्फ छोटी संख्या में पैट्रियर डिफेंट और मिसाइल ने दे सकता है मगर वास्तिविक सिस्टम नहीं दे सकता ग्रीस ने भी बारी दबाव का विरोध किया है ग्रीस के पियम ने जोर दे कर कहा है कि ऐसी कोई कारवाई नहीं की जाएगी जो हमारे देश के एयर डिफेंस को दूर से खत्रे में डाल से गौर्दलब कि अमेरिका और पैट्रेट एयर डिफेंस सिस्टम ने बार बार रूस को तंग किया है तो यूक्रेन की मदद किये वही यही वज़ा है कि यूक्रेन ने फिर से सिस्टम को लेकर मांग कर दी